जय हनुमान, जय बालाजी सरकार। दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपकी नींद एक ही समय पर रोज खुलती है तो यह भगवान की तरफ से आपके लिए कोई इशारा है। यह उन लोगों के लिए नहीं है जिनकी डेली रूटीन के तहत नींद खुलती है, बल्कि यह बात उन लोगों पर लागू होती है जिनकी अचानक से या घबराकर रोज एक ही समय पर नींद खुल जाती है। अगर आपकी नींद हर रोज 3 या 5 के बीच खुलती है तो ये कोई सामान्य घटना नहीं है, बल्कि ये एक इशारा है किसी बड़ी घटना की तरफ। वैसे मान्यताओं के अनुसार यदि एक ही समय पर नींद खुलती है तो यह किसी खास बात का संकेत होता है या आप पर दैवीय शक्ति के कारण हो सकता है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बताएंगे जिन्हें जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखें। तो आइए आज हम आपको कुछ ऐसे महत्वपूर्ण संकेत बताएंगे जिनके बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, जिससे बालाजी सरकार की कृपा सदा आप पर बनी रहे। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि रात 3 से लेकर 5 बजे के बीच हर दिन एक ही समय पर नींद खुलने का क्या संकेत होता है। पहला संकेत, यदि आपकी नींद हर रात 3 से 5 बजे के बीच में खुलती है तो यह आपके लिए दुख का इशारा हो सकता है, शारीरिक कष्ट हो सकता है या फिर आप पर नकारात्मक शक्तियां हावी हो सकती है। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप एक उपाय जरूर कीजिएगा। यदि आपकी नींद 3 से 5 बजे खुलती है तो आप गूगल की अग्नि के ऊपर धूप लगाकर पूरे घर में धुआं जरूर करें, जिससे आपके घर पर जो नकारात्मक शक्तियां हावी होने की कोशिश कर रही है उनका नाश हो, हो सके। दूसरा संकेत, यदि आपको 9 से 11 बजे के बीच नींद नहीं आती है तो इसका भी एक संकेत होता है। यह समय सोने का उत्तम समय माना जाता है। इस बीच नींद न आना हद से ज्यादा चिंता और तनाव का कारण हो सकता है। इसके लिए आपको भगवान का ध्यान करना चाहिए और इसके अलावा आप भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करें, जिससे आपके मन में उठ रहे सभी नकारात्मक विचार खत्म हो जाएंगे और आपको अच्छी नींद आएगी। तीसरा संकेत, यदि आपकी नींद 11 से 1 बजे के बीच में अचानक खुलती है तो पवित्र मंत्रों का जाप करें और परमात्मा का स्मरण करें तथा अपने अंदर क्षमा करने की शक्ति विकसित करें, क्योंकि किसी को क्षमा करना सबसे बड़ा काम होता है।
अगर आप किसी को दिल से से क्षमा कर देते हैं तो यकीन मानिए आपका मन बहुत शांत हो जाएगा। किसी भी बात को मन में रखने से व्यक्ति का मन कुंठित होने लगता है और इससे उसका स्वयं का ही नुकसान होता है। इसलिए व्यक्ति को हमेशा अपना दिल उदार रखना चाहिए। चौथा संकेत, यदि आपकी नींद 1 से 3 बजे के बीच खुलती है तो यह मध्य रात्रि का समय होता है और यह बहुत शक्तिशाली होता है। इस दौरान आपको अपने इष्ट देव का स्मरण जरूर करना चाहिए। इसी दौरान तंत्र मंत्रों की क्रियाएं संपन्न की जाती हैं, इसलिए इस समय अगर आपकी आंख खुलती है तो मन ही मन में अपने इष्ट देव का स्मरण कीजिए, आपका मन तुरंत शांत हो जाएगा। और यदि आप इस दौरान भगवान को याद करते हैं तो आपकी सारी मुश्किलों का अंत भी हो सकता है। पांचवा संकेत, यदि आपकी नींद 3 से 6 बजे के बीच में खुलती है तो यह एक दुर्लभ समय होता है, क्योंकि यह समय ऋषि मुनियों का समय होता है। इस दौरान संत पुरुष स्नान करते हैं और अपनी साधना में लीन होते हैं। यदि आप इस दौरान भगवान से कुछ भी मांग लेते हैं तो वो आपकी इच्छा जरूर पूरी हो जाती है। छठा संकेत, यदि आपकी नींद रोज 5 से 7 बजे के बीच खुलती है तो यह एक जागने का समय होता है, परंतु ऐसा अचानक से हो तो इसका मतलब होता है कि आपके ऊपर नकारात्मक शक्ति का वास हो गया है। इसलिए आप नहाते समय एक छोटा सा उपाय जरूर करें, इससे आपके ऊपर हावी हो रही नकारात्मक शक्तियों का नशा हो जाएगा। आप सुबह नहाने के बाद अपने इष्ट देव को जरूर याद करें तथा उनकी नियमित रूप से पूजा अर्चना करें, इससे आपकी सभी समस्याएं दूर हो जाएगी। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। कृपया वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।